Friends, आज के वीडियो टॉपिक में हम जानेंगे कि कोई भी चीज़ है उसके लिए जिसके लिए हम प्रतिबद्ध हो उसके लिए हम किस फ्रेज का यूज करके हम सेंटेंस को बनाते हैं ताकि हमारा सेंटेंस हो वो सही हो। तो फिर किसी भी चीज़ के लिए अगर हम प्रतिबद्ध होते हैं, याद रहे आपको कि हम किसी भी चीज़ के लिए प्रतिबद्ध हों यानी उसको करना ज़रूरी हो, तो फिर वहाँ पे हम यूज करते हैं ऑब्लिगेशन। ऑब्लिगेशन टू का हम यूज करके उस सेंटेंस को बनाते हैं। लेकिन और भी है कि कुछ करने के लिए अगर हम बिल्कुल रूप से प्रतिबद्ध हो, ये तो केवल प्रतिबद्धता के लिए हो, लेकिन अगर हम बिल्कुल प्रतिबद्ध हों, याद रहे आपको कि हम बिल्कुल रूप से प्रतिबद्ध हों, फिर वहाँ पे हम यूज करते हैं वो होता है हमारा under no obligation. Under no obligation का हम यूज करके सेंटेंस को बनाते हैं। आइए हम इसके कुछ हम उदाहरण भी देखते हैं जिससे कि आपको ये जो टॉपिक है ये बहुत ही अच्छे तरह से समझ में आ जाए और जिस उद्देश्य से बनाया गया है ये टॉपिक वो आपको बहुत ही अच्छे तरह से समझ में आ जाए। तो जैसे ही दिल्ली में मकान मालिकों के लिए आवश्यक है कि वो अपने किराएदार का रिकॉर्ड रखें। In Delhi landlords are under an are under an obligation to keep a record to keep a record of their tenants of their tenants. यानी कि दिल्ली के मकान मालिकों के लिए आवश्यक है कि वो अपने किराएदारों का रिकॉर्ड रखें। सरकार की दूसरा ये देखते हैं कि सरकार की बाध्यता है कि वह सामाजिक न्याय के लिए सब कुछ करे। The government the government has an obligation an obligation to do everything for social justice, to do everything for social justice, social justice. सरकार की नैतिक जिम्मेदारी है कि वह हमारे प्रश्नों का जवाब दे। The government has the government has the moral obligation to answer our question, has the moral obligation obligation to answer our question, to answer our question, answer our questions. पर्यावरण की सुरक्षा करना हमारी नैतिक जिम्मेदारी है। फिर यहाँ पे हम यूज करेंगे we have a moral obligation, we have a moral obligation, moral obligation to protect the environment, to protect the environment. उम्मीद है आपको ये समझ में आया होगा। याद रहे आपको कि जब भी प्रतिबद्धता की बात हो तो हम वहाँ पे यूज करते हैं जो शब्द, वो ऑब्लिगेशन यूज करके हम उस सेंटेंस को बनाते हैं।